नमस्कार दोस्तों, आप लोगों की भारी डिमांड पे आज से स्पेशल Bihar की कक्षाएं प्रारंभ की जा रही है। जैसा कि आपकी डिमांड थी कि MCQ पे आधारित होना चाहिए, बिल्कुल अब MCQ पे आधारित आप लोगों को कक्षाएं प्रोवाइड की जाएगी। और इसकी खासियत यही होगी कि इसके हर एक ऑप्शन पे पूरी तरीके से चर्चा की जाएगी, ताकि एक बहुत बड़े डायमेंशन के अंतर्गत आप लोगों को फैक्ट प्लस कॉन्सेप्ट दोनों ही एक साथ चीज़ें क्लियर हो जाएं। तो कंटिन्यू रूप से आप लोग इस सीरीज़ को फॉलो करते रहें। bpsc prelims तक ये सीरीज कंटिन्यू रूप से चलती रहेगी और आशा है मुझे कि इससे आपको काफ़ी लाभ मिलेगी। तो चलिए हम लोग को देखने का प्रयास करते हैं। पहला प्रश्न है यहाँ पे, Bihar की शिशु मृत्यु दर क्या है? अब इसमें दो डेटा, दो सर्वे है। एक तो हो जाएगा 2019 का सर्वे के अनुसार देखा जाए तो 29 है, वहीं 2020 के सर्वे के अनुसार ये डेटा घट के 27 में आ चुका है। अर्थात Bihar में शिशु मृत्यु दर की संख्या 2019 के कंपैरिजन में 2020 में कम हुई है। शिशु मृत्यु दर का सिंपल सा मतलब है कि थाउजेंड, ध्यान रखिएगा, थाउजेंड बच्चों में, जीवित बच्चों में जो मृत बच्चों की संख्या होती है वही शिशु मृत्यु दर कहलाती है। अब इसकी गणना कैसे की जाती है, तो इसकी देखिए गणना करने का जो तरीका है बहुत ही सिंपल है, नमूना विधि से, नमूना पंजीकरण प्रणाली इसे बोला जाता है। इंग्लिश में अगर इसकी बात करें तो द सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम। करता कौन है ये, तो देखिए रजिस्ट्रार जनरल कार्यालय के द्वारा, रजिस्ट्रार जनरल कार्यालय के द्वारा, जो कि भारत के गृह मंत्रालय के अंतर्गत यह कार्य करता है। तो यही करता है नमूना पंजीकरण प्रणाली, ध्यान रखिएगा, ठीक है। शिशु मृत्यु दर भी और साथ में, ठीक है, जन्म दर को भी ये पूरी तरीके से काउंट करता है। हाजीपुर में किस रेलवे जोन का मुख्यालय स्थित है? पूर्व मध्य रेलवे का जो मुख्यालय है, ध्यान रखिएगा, यहीं पे ये हाजीपुर, हाजीपुर में है, जिसकी स्थापना हुई थी 1 अक्टूबर 2002 को इसकी स्थापना हुई थी। और पूर्व मध्य रेलवे के अंतर्गत देखा जाए तो कुछ और भी बड़े-बड़े रेलवे स्टेशन को शामिल किया गया है, जैसे कि सोनपुर हो जाएगा, समस्तीपुर हो जाएगा, दानापुर हो जाएगा। अब इसी दानापुर का एक डिवीजन पटना भी है, यहाँ से भी प्रश्न bpsc बना सकता है। इसके अलावा मुगल सराय, जिसका नाम बदल के कर दिया गया है दीनदयाल उपाध्याय, और यहाँ पे एक और हो जाएगा बड़ा स्टेशन धनबाद। मुजफ्फरपुर में किंग फोर्ड को मारने का प्रयास किसने किया? तो यहाँ पे देख पा रहे हैं अशफाक उल्ला खां, चंद्रशेखर आजाद, इनका तो संबंध उससे नहीं है। अशफाक उल्ला खां का संबंध हो जाएगा ककोरी कांड से, और इन दोनों का देखिए संबंध हो जाएगा यहाँ पे हिंदुस्तान पब्लिक एसोसिएशन से, एच पी ए इसे शॉर्टकट में बोला जाता है। अब जो मुजफ्फरपुर में किंग फोर्ड जो कि एक जज था, उसको मारने का प्रयास किया गया था खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी के द्वारा। आखिर ऐसे किंग फोर्ड के द्वारा क्या किया गया था, तो कारण देखिए यही था। यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि 1905 में देखिए जब कर्जन के समय बंगाल का विभाजन हुआ, तो जब बहुत सारे विद्रोहियों के द्वारा, भारत के लोगों के द्वारा विद्रोह किया गया, तो जेल में भर भर के भर भर के जिनको भी मजिस्ट्रेट के सामने, जज के सामने पेश किया गया, तो यही था किंग फोर्ड। किंग फोर्ड ने उन विद्रोहियों को या फिर स्वतंत्रता सेनानियों को आप कह सकते हैं कि बड़ी ही क्रूर सजा दिया, क्रूर सजा दिया। अब उस समय बंगाल में एक युगांतकारी समिति बहुत ही तेजी से एक्टिव हो रही थी, सक्रिय हो रही थी। उन्हीं लोगों ने प्रण लिया कि हमें हर हाल में किंग फोर्ड को मारना है। लेकिन किंग फोर्ड को तब तक ये पदोन्नति मिल चुकी थी, ये आ चुका था मुजफ्फरपुर में, आ चुका था मुजफ्फरपुर में। अब इसी युगांतकारी समिति के सदस्यों के द्वारा ये प्रण लिया गया कि हर हाल में इसको, ठीक है, मारना ही मारना है। इसमें दो लोगों को चुना गया, खुदीराम बोस को और प्रफुल्ल चाकी को, कि बम के द्वारा, पिस्टल के द्वारा जैसे भी उसको मार देना है। लेकिन गलती से इन लोगों ने जिस बग्घी पे बम फेंका, बग्घी पे बम फेंका, उसमें बैरिस्टर कैनेडी की पत्नी और बेटी की मृत्यु हो गई, जिनका नाम था श्रीमती और एक का नाम था, उसकी बेटी का नाम था मिस कैनेडी। तो यहाँ पे मारे गए, ठीक है। अब पुलिस की खोज भी यहाँ पे, जांच भी यहाँ पे शुरू हो गया। तो उसी में समय देखेंगे तो प्रफुल्ल चाकी, ध्यान रखिएगा, प्रफुल्ल चाकी जो कि समस्तीपुर में ये, ठीक है, पकड़े वाले थे समस्तीपुर रेलवे स्टेशन के पास, इन्होंने खुद को गोली मार ली और खुदीराम बोस को मुजफ्फरपुर जेल में लाया गया और इनको ध्यान रखिएगा फांसी दे दिया गया, ध्यान रखिएगा इनको फांसी दे दिया गया 11 अगस्त 1908 को, 11 अगस्त 1908 को। हर एक फैक्ट्स इंपॉर्टेंट है, कॉन्सेप्ट भी साथ में शामिल है। महात्मा गांधी को चंपारण में किसने आमंत्रित किया? बहुत ही सरल नाम है, ठीक है, साधारण नाम है, राजकुमार शुक्ल के द्वारा। यहाँ पे इनका प्रश्न पूछ सकता है राजकुमार शुक्ल के डेट ऑफ बर्थ से संबंधित, तो ध्यान रखिएगा इनका जो जन्म जो हुआ था 23 अगस्त 1875 को चंपारण के ही एक सतवरिया गांव में हुआ था, सतवरिया गांव में। चूँकि खुद ये देखिए नील काश्तकार थे, साहूकार थे, तो उस समय अंग्रेजों के द्वारा जो तीन कठिया पद्धति लाया गया था नील की खेती को लेके, जिसमें थ्री बाई ट्वेंटी, समझ रहे हैं ना इसका भाग, इसी को तीन कठिया पद्धति बोला जाता है कि तीन कट्ठा पे नील की खेती करना होता था।
इसी से परेशान होकर ये विरोध कर रहे थे। इनको मौका मिल गया राजकुमार शुक्ल को 1916 का, जब कांग्रेस का जब लखनऊ अधिवेशन चल रहा था तो ये Bihar में, ध्यान रखिएगा, किसानों के प्रतिनिधि बन के उस लखनऊ अधिवेशन में गए। गांधी जी से मिलने का मौका मिला उनको, ठीक है, बार बार अपनी बातों को रखा, कितने बार रखा, फिर गांधी राजी हुए Bihar आने के लिए। ध्यान रखिएगा, गांधी हुए Bihar आने के लिए अपने पूरी टोलियों के साथ। तो गांधी Bihar आए कैसे, ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। ये आए, ठीक है, सबसे पहले थे कलकत्ता, कलकत्ता से ये आए पटना, पटना से आए गांधी मुजफ्फरपुर। और जब मुजफ्फरपुर में आए यहाँ पे, ठीक है, तो इसमें कुछ इम्पोर्टेंट कह सकते हैं कि लोग मौजूद थे, जैसे कि जे बी कृपलानी। जे बी कृपलानी ने मुजफ्फरपुर में, ठीक है, इनका स्वागत किया। इसके बाद मुजफ्फरपुर से ये गए मोतिहारी। मोतिहारी रेलवे स्टेशन है, वर्तमान में इस मोतिहारी रेलवे स्टेशन का नाम बापू धाम, ठीक है, बापू धाम, ठीक है, रेलवे स्टेशन कर दिया गया, बापू धाम मोतिहारी रेलवे, रेलवे स्टेशन, ठीक है। Bihar में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ किया गया है? अब यहाँ पे दो बार आपको देखने के लिए मिल जाएगा। पहली बार इसमें है बांकीपुर, जो कि एक पटना में, ठीक है, पटना में बांकीपुर में कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन हुआ था, सत्ताईसवां अधिवेशन किया गया था, जिसके जो अध्यक्ष थे आर एन, आर एन मुधालकर। नाम बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, इनका पूछा जा सकता है चूंकि Bihar में हुआ है, आर एन मुधालकर। गया जो अधिवेशन हुआ था 1922 ईस्वी में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता किया गया था सी आर दास, चितरंजन दास के द्वारा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी समय स्वराज पार्टी का Bihar में गठन भी हुआ, स्वराज पार्टी का गठन हुआ। निम्नलिखित में से कौन सा शहर गंगा नदी के तट पर स्थित नहीं है? कर स्थित नहीं है तो सारा का सारा देखिए, बक्सर, भागलपुर, बेगूसराय, खगड़िया, सारा का सारा देखेंगे तो गंगा नदी के तट पर स्थित है। टोटल 12 जिले गंगा नदी के तट पर स्थित है, 12 जिला। आइए हम लोग एक बार देख लेते हैं, क्योंकि प्रश्न आउट है, यहाँ से एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है। 12 जिला में कौन कौन है तो यहाँ से देखते चलिए आप लोग, ठीक है, जैसे बक्सर हो गया, बक्सर के बाद इधर भोजपुर, सारण हो जाएगा, ठीक है, पटना, वैशाली, वैशाली के साथ साथ इधर आइए समस्तीपुर, इधर आइए बेगूसराय, इधर आइए इधर इस साइड में मुंगेर है, देखिए यहाँ पे मुंगेर, थोड़ा ऊपर चलिए खगड़िया, खगड़िया के साथ साथ इधर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, देखते चलिए खगड़िया के साथ हो जाएगा कटिहार, कटिहार नीचे आपको हो जाएगा इस साइड में भागलपुर, और एक इधर देखने के लिए मिल जाएगा लखीसराय, देखिए यहाँ पे लखीसराय। तो टोटल काउंट करिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, टोटल कितना जिला है? 12 जिला है जो गंगा नदी के तट पर स्थित है।
किस सुख सिख गुरु का जन्म पटना में हुआ था? बहुत आसान सा ठीक है जवाब होगा गोविंद सिंह। बहुत ही फेमस पर्सनालिटी है गोविंद सिंह। इनके पिता का नाम और भी फेमस है, ठीक है, गुरु तेग बहादुर। गुरु तेग बहादुर जो सिखों के गुरु भी रह चुके हैं। इनकी माता का भी नाम इंपॉर्टेंट हो सकता है, गुजरी। इनका माता का नाम गुजरी। इनका जन्म देखिए पटना में हुआ था, जन्म पटना में हुआ था 22 दिसंबर बाईस बारह सोलह सौ छाछठ ईस्वी को पटना में हुआ था। गोविंद, गुरु गोविंद सिंह के द्वारा एक सिखों का बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, सैनिक रूप में रूपांतरण खालसा पंथ की, ध्यान रखिएगा, खालसा पंथ की इनके द्वारा स्थापना की गई थी। इनके दो पुत्र अभी बहुत चर्चा में रहे हैं, दो पुत्र का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि जोरावर सिंह, जोरावर सिंह, एक का नाम है फतेह सिंह, फतेह सिंह। माना जाता है कि औरंगजेब के समय इन लोगों को दीवारों पे चुनवा दिया गया था और इसीलिए वर्तमान मोदी गवर्नमेंट के द्वारा 26 दिसंबर के डेट को, 26 दिसंबर के डेट को, 26 बारह के डेट को वीर बाल दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया है। इस बार मनाया भी गया है। Bihar का सबसे बड़ा उत्पादक है किस किस एरिया में? तो लीची में तो देखिए Bihar को जीआई टैग मिला है तो नो डाउट है ही, अमरूद में भी है और लेडी फिंगर माने भिंडी में भी नंबर वन स्थान है। आम में Bihar का नंबर वन स्थान नहीं है, इसमें यूपी का नंबर वन स्थान है। पूरे विश्व में देखा जाए तो आम प्रोडक्शन में भारत का नंबर वन स्थान है। करेक्ट उत्तर हो जाएगा ए और बी, अर्थात उपरोक्त में से एक से अधिक। राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो समस्तीपुर में एक पूसा बाजार है, पूसा बाजार, इसी के आसपास राजेंद्र विश्वविद्यालय आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इसमें अलग अलग क्षेत्रों की पढ़ाई की जाती है, जैसे कि सबसे इम्पोर्टेंट तो यहाँ पे एग्रीकल्चर से ही है। एग्रीकल्चर के अलावा ठीक है एनिमल जो चिकित्सा हो जाएगा, एनिमल चिकित्सा, इसके साथ साथ कृषि इंजीनियरिंग, कृषि इंजीनियरिंग, मूलभूत विज्ञान, मूलभूत विज्ञान देखते चलिए, मानविकी, ह्यूमैनिटी, मानविकी, इसके साथ साथ होम साइंस, गृह विज्ञान की भी यहाँ पे पढ़ाई कराई जाती है। Bihar में पाई जाने वाली मुख्य प्रकार की मिट्टी कौन सी है? तो देखिए इसमें पीट माउंट, तराई, गंगे, ठीक है, ये Bihar में बड़ी मात्रा में पाई जाती है। अगर पीट माउंट दलदल मिट्टी की बात करें तो ये आपको पश्चिमी चंपारण का जो बिल्कुल ही तराई वाला जो इलाका है वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा वेस्ट चंपारण में, उत्तरी भाग वेस्ट चंपारण के, जो कि Bihar का सबसे बड़ा जिला भी है। तराई मिट्टी जो, जो भी नेपाल का जो सीमावर्ती जो इलाका है, नेपाल का ध्यान रखिएगा, जो भी सीमावर्ती इलाका है वहाँ पे आपको तराई मिट्टी देखने के लिए मिल जाएगी।
गांगेय जलोढ़ जो Bihar का पूरा पूरा जो मैदानी जो भाग है इसी गांगेय मैदान से, ठीक है, इसी गांगेय जलोढ़ से निर्मित है। ए बी सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक। लाल मिट्टी की बात करें हम लोग तो ये उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड के इलाके से नीचे आपको दक्षिण भारत में, ठीक है, बहुत बड़े एरिया में, ठीक है, जहाँ तहाँ लाल मिट्टी है देखने के लिए मिल जाएगी। निम्न में कौन सा Bihar का सबसे पूर्वी जिला है? अब आसानी से हम लोग इसे बना लेते हैं। पूर्वी जिला, पूर्वी जिला यहाँ पे हो जाएगा, देख पा रहे हैं किशनगंज। उत्तरी जिला देखते चलिए वेस्ट चंपारण, और सबसे बड़ा भी जिला होगा वेस्ट चंपारण, सबसे बड़ा जिला। सबसे छोटा जिला हो जाएगा शिवहर, शिवहर। सबसे इधर पश्चिम की तरफ आएंगे, ठीक है, सबसे पश्चिम की तरफ देखिए आएंगे इधर तो आपको देखने के लिए मिल जाएगा कैमूर हो जाएगा, और नीचे आएंगे दक्षिण की तरफ तो गया। एक बार इसे मैप में भी देख लीजिए, ये रहा वेस्ट चंपारण उत्तर में सबसे बड़ा जिला, सबसे छोटा जिला ये है शिवहर, शिवहर। सबसे पूर्वी जिला हो जाएगा किशनगंज, सबसे पश्चिमी कैमूर और सबसे दक्षिणी हो जाएगा गया। Bihar के संबंध में इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? राज्य की सीमा से सटे लगे राज्य तीन है, बिल्कुल सही है, ध्यान रखिएगा। वेस्ट बंगाल, यूपी, इसके अलावा दक्षिण में आपको झारखंड, बिल्कुल सही है, करेक्ट। नेपाल की सीमा से सटे सात जो जिले हैं, ध्यान रखिएगा Bihar के सात जिले हैं। आइए देख लेते हैं कौन कौन से सात जिला है। West Champaran, east Champaran, Sitamarhi, Madhubani, Supaul, Araria, Kishanganj. Total count करेंगे तो ये सात जो जिले हैं जो ध्यान रखिएगा नेपाल की सीमा से लगते हैं। उत्तर प्रदेश की सीमा से सटे जिले आठ हैं, ये भी बिल्कुल करेक्ट है, आप लोग देख सकते हैं। आठ जिले कौन कौन से हैं? वेस्ट चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, भोजपुर, बक्सर, कैमूर, एक और बच रहा नीचे रोहतास। टोटल काउंट करेंगे तो ये हो जाएगा आठ। झारखंड की सीमा से सटे जिले आठ हैं, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। झारखंड से सटा हुआ टोटल जिला कितना हो जाएगा? आठ। जैसे कि यहाँ पे काउंट करते चलिए, इधर से हम लोग आते हैं भागलपुर, ध्यान से देखते चलिए, ठीक है, भागलपुर, ये कटिहार भी आपको हो जाएगा, कटिहार, भागलपुर, बांका, बांका, जमुई, नवादा, गया, औरंगाबाद और एक यहाँ पे हो जाएगा रोहतास। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब एक प्रश्न मैं अपने तरफ से भी ये राइज कर दे रहा हूँ कि वेस्ट बंगाल से कौन-कौन Bihar के जिला लगती है, तो तीन जिला है, किशनगंज, पूर्णिया और एक हो जाएगा कटिहार। एक प्रश्न और मैं राइज कर रहा हूँ कि अगर, ठीक है, आपको बताना होगा कि पटना से सटे कौन-कौन से जिले हैं, तो पटना से सटे टोटल नौ जिला है, नौ जिला। ध्यान से देखते चलिए पटना से कौन-कौन सटा हुआ है। अरवल के साथ हो जाएगा जहानाबाद, जहानाबाद के साथ साथ हो जाएगा ना-, नालंदा, उसके बाद लखीसराय, उसके बाद बेगूसराय, उसके बाद देखिए बेगूसराय के बाद ये हो जाएगा समस्तीपुर, वैशाली, उसके बाद सारण, उसके बाद भोजपुर, ठीक है। टोटल गिनेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ हुआ, ठीक है। देखिए नौ है यहाँ पे, दो तीन पाँच दो सात और दो नौ, नौ जिला है। इसे भी आप लोग ध्यान में जरूर रखेंगे। पटना का पुराना नाम यहाँ पे क्या है? पटना का पुराना नाम क्या है? पाटलिपुत्र भी नाम है। पाटलिपुत्र का मतलब समझते हैं आप लोग? पाटलिपुत्र का मतलब यहाँ पे हो जाता है गुलाब, क्योंकि उस समय पटना में फूलों की खेती खूब होती थी और उसमें गुलाब बहुत बड़ी मात्रा में होता था, ठीक है। आज भले नहीं होता है, आज देखेंगे पटना तो कलकत्ता पे फूलों के, ठीक है, मैंने फूलों के पूरी तरीके से यूज के लिए कलकत्ता पे डिपेंडेंट करता है, लेकिन उस समय पाटलिपुत्र में बहुत बड़ी मात्रा में होती थी। तो पाटलिपुत्र है तो पुष्पपुर भी हो जाएगा, पुष्पपुर, तो कुसुमपुर जगह भी है, ये भी हो जाएगा। अजीमाबाद भी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अजीमाबाद क्या होगा तो मुगल बादशाह जब औरंगजेब था, ठीक है, तो उसका एक बहुत ही फेवरेट जो पोता था अजीम नाम था उसका, अजीम, ठीक है। इसको ध्यान रखिएगा पटना का सूबेदार बनाया गया था, पटना का सूबेदार इसको बनाया गया था। और इसी ने बोला कि भाई दादाजी मेरा नाम पे, ठीक है, पटना का नाम रख दीजिए, तो मुगल बादशाह औरंगजेब के द्वारा अजीमाबाद भी रखा गया था। तो सारे ऑप्शन करेक्ट है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा ई। निम्नलिखित में से कौन सी झील Bihar में स्थित है? निम्नलिखित में से कौन सी झील Bihar में स्थित है? पहला है देखिए अनुपम झील, बिल्कुल सही है, ये कैमूर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। दूसरा यहाँ पे घोड़ा कटोरा झील, घोड़ा कटोरा झील, ये आपको नालंदा राजगीर के आसपास आपको देखने के लिए मिल जाएगी, राजगीर में ही है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है अपने नौका Bihar के लिए, नौका Bihar के लिए। इसके अलावा यहाँ पे कुशेश्वर स्थान झील, कुशेश्वर स्थान झील ये आपको मिल जाएगी दरभंगा में, और इसको पक्षी अभ्यारण्य के रूप में डेवलप किया गया है, पक्षी अभ्यारण्य के रूप में। इसके बाद यहाँ पे देखिए काम झील नहीं है, काम झील के अलावा एक कंवर झील है, प्रिंटिंग मिस्टेक है, कंवर झील। कंवर झील आपको देखने के लिए मिल जाएगा बेगूसराय में, बेगूसराय में, जो कि एक मीठे पानी का भी झील है, मीठे पानी का झील है। साथ में एक गोखुर लेक भी है। गोखुर लेक समझते हैं ना, जब नदी अपना विसर्प बनाती है टेढ़ा मेढ़ा, तो जब ये विसर्प बनाना छोड़ देती है, मान के चलिए अब सीधे नदी लगेगी बहने, तो ये वाला जो भाग है यही आपका हो जाएगा गोखुर लेक। तो जो कंवर झील है ये गोखुर लेक का एग्जाम्पल है। ये भी एक पक्षी अभ्यारण्य के रूप में मौजूद है। जब जल्दी देखेंगे तो सर्दियों में देखेंगे तो प्रवासी पक्षी यहाँ पे बड़ी मात्रा में आते हैं इस कंवर झील में। एक लेक और है गोगाबिल लेक, बहुत इंपॉर्टेंट है गोगाबिल लेक, ये आपको देखने के लिए मिल जाएगी कटिहार में। ये फेमस क्यों है तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, साइबेरिया से और कैस्पियन सागर से पक्षी आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है गोगाबिल लेक।
निम्नलिखित में से कौन सा खनिज Bihar में पाया जाता है? कौन सा खनिज Bihar में पाया जाता है? अब देखिए जो भी खनिज है सब तो Bihar में मिलता है, जैसे मैग्नीज पटना में मिल जाएगा, मुंगेर में, इसके साथ साथ गया में। पायराइट भी देखेंगे तो लगभग Bihar में लगभग 95% जो पायराइट है ओवरऑल आपको देखने के लिए मिल जाएगी। चूना पत्थर भी पूरा पूरा बेल्ट ही है, जैसे मुंगेर, रोहतास, ठीक है। यहाँ पे माइका मने हो जाएगा अभ्रक, अभ्रक इसका भी Bihar में आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जैसे गया और यहाँ पे मुंगेर में, मुंगेर में। Bihar में प्रथम चीनी मिल की स्थापना कब की गई थी? ये स्थापना की गई थी 1904 ईस्वी में। Bihar में प्रथम चीनी मिल, चीनी मिल की स्थापना की गई थी सारण जिला में। सारण जिला में बहुत इंपॉर्टेंट जगह का नाम है मढ़ौरा, मढ़ौरा। उस समय अर्ध औद्योगिक क्षेत्र भी इसको बोला जा रहा था अंग्रेजों के समय। ध्यान रखिएगा एक और स्थान आता है बेतिया का स्थान आता है, ठीक है। बेतिया आपको टिक नहीं करना। अगर Bihar में प्रथम चीनी मिल, ये bpsc का ऑथेंटिक उत्तर है, पूछा जा चुका है, सारण जिला मढ़ौरा में। राम दुलारी सिन्हा राज्यपाल के रूप में नियुक्त होने वाली Bihar की पहली महिला थी। उन्हें किस राज्य में राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया था? किस राज्य में राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया था? उनको देखिए केरल में नियुक्त किया गया था। टाइम पीरियड की बात करें तो 1988 से लेकर 90 तक ये देखिए Bihar की पहली ऐसा महिला थी जो राज्यपाल बनी थी केरल में जाकर। ध्यान रखिएगा केरल की इनको बनाया गया था। बहुत ही राम दुलारी सिन्हा की बात करें तो इनको एक स्वतंत्रता सेनानी के रूप में, स्वतंत्रता सेनानी, राष्ट्रवादी महिला के रूप में इनको जाना जाता है। यही कारण है कि इनको अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन में, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन में, ठीक है, इनको उपाध्यक्ष भी बनाया गया था, उपाध्यक्ष भी बनाया गया था। कर्नाटक वंश का अंतिम राजा कौन था? एक्चुअली कर्नाट होता है, ठीक है, कभी कभी कर्नाटक भी प्रोनाउंसिएशन हो जाता है। तो कर्नाटक वंश तो एक तो दक्षिण में है, उसको नहीं समझना है। कर्नाट वंश Bihar का है, ध्यान रखिएगा Bihar का है, ठीक है। इसकी जो स्थापना करा है कि, ठीक है, इसकी स्थापना भी हम लोग जान लेते हैं और इसकी अंतिम राजा भी जान लेते हैं। स्थापना किया गया था नान्य देव के द्वारा। कर्नाट वंश, थोड़ा सा देख देख लीजिए, कर्नाट वंश, इसकी जो स्थापना जो हुई थी, टाइम पीरियड पूछा जा सकता है एक हजार संतानवे ईस्वी के आसपास नान्य देव के द्वारा, नान्य देव के द्वारा। कहाँ पे की गई थी? देखिए मिथिला में की गई थी, मिथिला में।
तो नान्यदेव अकेले नहीं कर सकते थे। उस समय चालुक्य जो राजा दक्षिण का विक्रमादित्य सिक्स था, विक्रमादित्य की विक्रमादित्य सिक्स की मदद से नान्यदेव ने Bihar में कर्नाट वंश की स्थापना की, जो कि मैथिला, ठीक है, मैथिली भी कह सकते हैं या फिर ठीक है मिथिला का क्षेत्र भी कह सकते हैं, मिथिला में इनके द्वारा स्थापना की गई थी। मिथिला का क्षेत्र आप देख सकते हैं यही है पूरा, जो देख रहे हैं ना ये जो तिरहुत प्रमंडल आपको दिखाई दे रहा है, बहुत बड़ा जो एरिया है पूरा का पूरा ये मिथिला का ही क्षेत्र है, ठीक है, यही है मिथिला, तो इसे आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। मिथिला मतलब अभी मैथिली ठाकुर भी बहुत फेमस है, उनका भी नाम आपको जरूर जानना चाहिए। इसी समय से देखेंगे तो मैथिली भाषा को पूरी तरीके से प्रोत्साहन मिला, मैथिली भाषा को प्रोत्साहन मिला और मैथिली में बहुत सारा साहित्य लोकगीत यहाँ पे लिखा जाने लगा। अब आते हैं प्रश्न में कि अंतिम राजा कौन था। इसका नाम है हरिसिंहा, ध्यान रखिएगा हरिसिंह या हरिसिंह देव भी बोला जाता है। करेक्ट उत्तर हो जाएगा ए। निम्नलिखित में से कौन से यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल भारत के Bihar राज्य में मौजूद है? एक तो हो जाएगा महाबोधि Bihar, अपने आप में ही कितना इंपॉर्टेंट है, जहां पे बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, और बौद्ध मठ नालंदा, दोनों ही इसको यूनेस्को विश्व धरोहर में शामिल किया गया है। विक्रमशिला मठ का प्राचीन स्थल इसको शामिल नहीं किया गया है, लेकिन ये वर्तमान में आपको देखने के लिए मिल जाएगा भागलपुर में, भागलपुर में यही है विक्रमशिला विश्वविद्यालय, ध्यान रखिएगा विक्रमशिला विश्वविद्यालय, जिसकी स्थापना की गई थी पाल वंश के शासकों के द्वारा, जिसका नाम था, ध्यान से देखते चलिए, धर्मपाल। धर्मपाल के द्वारा विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। शेर सूरी के मकबरा की बात करें तो ये आपको मिल जाएगा Bihar के सासाराम में, अष्टकोणीय, ठीक है, इसका मकबरा है। Bihar प्रांतीय किसान सभा का गठन कब हुआ है? उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में Bihar प्रांतीय किसान सभा का गठन किया गया है सहजानंद सहजानंद सरस्वती के द्वारा। क्यों किया गया था? तो देखिए उस समय जमींदार हमलों के खिलाफ किसानों की शिकायतों को सुनने के लिए इस Bihar प्रांतीय किसान सभा का गठन किया गया था। तो ठीक है फ्रेंड्स, होप ठीक है आप लोग अपना फीडबैक जरूर देंगे। अगर मुझे और एक्सप्लेन करने की ज़रूरत पड़ेगी तो मैं और एक्सप्लेन करूंगा। शॉर्ट करने को अगर आप लोग बोलेंगे तो शॉर्ट में भी मैं कर सकता हूं, ठीक है। तो नीचे आप लोग अपना फीडबैक कमेंट दें ताकि आप लोग किस टाइप का वीडियो और चाहते हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करते रहें। Thanks for watching. जय हिंद।